ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नामिने गौरतिषे नमः। हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमस्तुते। तप्तकाञ्चन गौरांगी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुवस्य कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। मुखं करोति वाचालं पंगुं लंघायते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे श्रीगुरुदीनतारिणं श्रीपरमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यमीश्वरम्। तो आज हम असाइनमेंट डिस्कशन करेंगे। तो आप सबका योगदान बहुत महत्वपूर्ण है इसके ऊपर। तो आप सबको हम प्रश्न पूछेंगे और आप उत्तर देंगे, ठीक है। तो पहला जो असाइनमेंट था, आ, हमने आ, बोला था कि किस तरह उधर अंग महाराज अपने आ, अंग महाराज का बेटा होता है और बेटा बेणा जैसे हो जाता है। और तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि अंग महाराज का एक बेणा जैसे बेटा हो गया, खराब बेटा हो गया, उससे अच्छा ही हुआ भगवान ने खराब बेटा देके उनको आध्यात्मिक पथ में ले लिया। आपको अगर पता है इसको दिखाएंगे तो तो ये था कि ओके, तो <clears throat> ये जो असाइनमेंट है पहला वाला हम डिस्कस करेंगे। ये मैं आशा करता हूँ आप सब असाइनमेंट डिस्कशन कर रहे हैं ग्रुप्स में, मैं वो अटेंडेंस भी देख रहा हूँ, ठीक है ना। तो पहला प्रश्न ये था कि इससे पता चलता है, प्रसंग ये है कि विष्णु तात्पर्य में लिखा है कि अंग महाराज को बेणा जैसे पुत्र मिल गया, वो अच्छा ही हुआ उनके लिए, वो इस भौतिक जगत से डिटैच हो गए पूरा। और इधर वो वो चीज लिखा हुआ है। हम्म, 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 हाँ, इस इस परपोर्ट का लास्ट कोई पढ़ेगा? चार नंबर अध्याय का तेरह नंबर, चार नंबर स्कंद का तेरह नंबर अध्याय का थर्टी नाइन नंबर श्लोक का सेकंड पैराग्राफ परपोर्ट कोई हिंदी में पढ़ेगा? यस प्रीति माता जी।
थर्टी नाइन नंबर ना प्रभु।
हाँ, थर्टी नाइन का सेकंड पैराग्राफ।
यस प्रभु। श्रील प्रभुपाद की जय। ऐसा प्रतीत होता है कि सुनीता राजा अंग के लिए बहुत अच्छी पत्नी नहीं थी, क्योंकि साक्षात मृत्यु की पुत्री जो थी।
हम्म।
कभी कभी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान अपने भक्त को अभागी पत्नी दिलाते हैं, जिससे पारिवारिक परिस्थितियों के कारण वह अपनी पत्नी तथा परिवार से उबकर उनसे विरक्त हो ले और धीरे धीरे भक्ति की ओर उन्मुख हो सके। ऐसा प्रतीत
हाँ, तो इधर श्रील प्रभुपाद क्या बता रहे हैं, कभी कभी ऐसा एक पत्नी मिल जाता है, ऐसा एक बेटा मिल जाता है कि आदमी पूरा उब जाता है संसार से, अरे, और उब के भगवान की भक्ति करने लग जाता है। या।
ऐसा प्रतीत होता है कि पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के विधान से ही पवित्र भक्त राजा अंग को सुनीता जैसी भाग्यहीन पत्नी और बाद में वेन जैसा बुरा पुत्र प्राप्त हुआ।
हम्म।
लेकिन इसका परिणाम यह हुआ कि उसे पारिवारिक बंधन से पूर्ण मुक्ति प्राप्त हो गई और उसने श्री भगवान के धाम वापस जाने हेतु अपना घर छोड़ दिया।
हम्म। हाँ, तो पहला प्रश्न ये था, तो पहला प्रश्न इधर अगर आप देखेंगे क्या है कि ये कैसा प्रेम हो गया, इसको क्या प्रेम बोलेंगे विष्णु का? हाँ, मतलब गलत चीजों में धकेल दिया और जबरदस्ती, ये तो पूरा जबरदस्ती हो गया। तो इसका उत्तर क्या है, कौन बताएगा? ये कौन सा प्रेम हो गया, ये कौन सा प्रेम हो गया, समझ में आ रहा है?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
ये तो बहुत डेंजर है विष्णु को फिर भक्ति करना। हाँ
बोलो प्रभु जी।
हाँ बोलिए।
तो इसका उत्तर है to increase his detachment from this uh, material world, Krishna willed that a cruel son be born of the queen, so that the king would have to leave home as stated above.
हाँ। hmm. नहीं वो तो ठीक है, नहीं उत्तर आप ये उत्तर नहीं बोल रहे हैं, प्रश्न ये है कि ये कौन सा प्रेम हुआ विष्णु का?
Lord Vishnu full so uh, uh, Lord Vishnu fulfills the desire of the karmis as they desire.
तो आप सब क्या तैयार हैं विष्णु आपसे अगर ऐसे प्रेम करेंगे तो?
But
हाथ उठाइए, देखते हैं कितने लोग हाथ उठाते हैं कि विष्णु प्रेम कीजिए मेरे साथ ऐसे। ये कौन सा प्रेम हुआ विष्णु का? बोलना आसान है, पर जब परिस्थिति में पढ़ते हैं उसमें विष्णु का प्रेम देखना वो है कि ये कैसा प्रेम हो गया।
हरे कृष्णा प्रभु जी, प्रणाम।
कड़वी दवाई।
ओके ओके, प्रीति माता जी, फिर ध्रुव प्रभु। यस,
प्रभु जी, भगवान तो पहले उन्हें इस परिस्थिति से बचा रहे थे, लेकिन उन्होंने अति प्रयास किया।
हाँ, सो वन हरि बोल फॉर प्रीति माता जी। सो हमको, आ, हमको समझना चाहिए, पहला चीज ये है कि भगवान अंग महाराज को बचा रहे थे, उनका खराब पुत्र आने वाला था, भगवान पुत्र नहीं दिए। इधर देखिए एक चीज हमने लिखा है कि so there was no son and bad son, पुत्र नहीं होगा या फिर खराब पुत्र होगा। भगवान क्या बोल रहे थे, क्या दे रहे थे उसको? पुत्र नहीं दे रहे थे। पर कौन जबरदस्ती किया?
अंग महाराज।
अंग महाराज ने जबरदस्ती किया। तो फिर भी भगवान इतने कृपालु हैं, हालाँकि अंग महाराज ने जबरदस्ती करके पुत्र प्राप्त किया, फिर भी भगवान उनका करुणा निधान किए। तो इस तरह जो भौतिकवादी लोग भगवान को दोषारोप करते हैं, अपने कर्म फल को जब भुगतते हैं। समझ में आ रहा है ये चीज मैं क्या बोल रहा हूं? जो भौतिकवादी लोग होते हैं, गो डाउन, जो या फिर सो भौतिकवादी जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, भगवान को दोषारोप करते हैं। और उनका कहना क्या है, भगवान कैसे कृपालु हैं। जैसे बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं कि if God is there then why there are so many miseries in this world. अगर भगवान अगर हैं तो इतना दुख क्यों है इस दुनिया में? क्योंकि इतना दुख है इस दुनिया में तो भगवान नहीं है। समझ में आ रहा है? आपने कितने लोगों ने सुना है, बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हुए कि भगवान अगर है तो इतना दुख क्यों है, और क्योंकि अगर दुख है तो भगवान नहीं है, है कि नहीं? बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं। तो हमको समझना चाहिए दुख का कारण भगवान नहीं है। दुख का कारण कौन है? मैं खुद हूं, हम खुद हैं। तो जो अंग महाराज की जो दुख हुआ, तो अंग महाराज का जो दुख हुआ उसका जो कारण, उसका कारण कौन है? स्वयं अंग महाराज and not Vishnu. Rather Vishnu के वजह से जो अंग महाराज ने गलती किया उसको विष्णु ने सुधारा। कैसे सुधारा? कौन बोल पाएगा कि विष्णु ने अंग महाराज की गलती को, पहले तो आप बोलिए कि अंग महाराज का क्या गलती था एंड विष्णु ने उसको कैसे सुधारा, ये दो चीज। क्या गलती था अंग महाराज का?
वो अति प्रयास किए।
हम अति प्रयास
अति प्रयास
हाँ, अति
किया अति प्रयास किया।
कभी भी प्रयास।
प्रयास किए, वो जबरदस्ती अपनी ग-, किए। भगवान चाहते थे कि उनका जो ग-, गलत पुत्र आने वाला है वो नहीं आए, पर वो अति प्रयास किए, वो किए। पर भगवान उसको कैसे सुधारे?
वो बेना जैसा लड़का को
हाँ, भगवान उसको सुधारे, उनके हृदय में वैराग्य प्राप्त करवा के उनको किसी तरह वो चीज को उनकी मुक्ति का कारण बना दिए।
भगवान का मार्ग। हम्म।
एक्चुअली ये बहुत महत्वपूर्ण है, आपको समझना चाहिए कि, आ, बहुत सारे लोगों को, लोगों का, मैं खुद, अ, एक जन हमारे पास आए थे <clears throat> तो, आ, वो, अ, ग-, उनके एक दोस्त के बारे में बता रहे थे। उनका दोस्त का जो लड़का है वो 12 करोड़ उड़ा दिया, 12 करोड़ पैसा, और वो भी 2 साल में बस उड़ गया वो। <laughs> तो उनके पास ज्यादा पैसा होता होगा। तो वो व्यक्ति बहुत फ्रस्ट्रेटेड था कि उसका 12 करोड़, अ, पैसा उड़ गया 2 साल में, बेटा ऐसे ऐसे उड़ा दिया, उसको पता ही नहीं था कैसे कैसे करके, पता नहीं कैसे वो किया, जो भी किया। पर वो तो भक्त नहीं बना। इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे माता-पिता हैं जो अपने ब-, बच्चों से परेशान हैं, है कि नहीं? उनमें से कितने लोग भगवान का भक्त बनते हैं बोलिए? तो ये महा-, ये महाराज अंग के पूर्व कर्म के अनुसार ही उनको खराब बेटा मिला, पर उस कर्म को भक्ति के पथ में, मुक्ति के पथ में लगाया विष्णु ने।
क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका खराब परिस्थिति आता है, फाइनेंशियल लॉस आता है, बेटा बेटी गड़बड़ निकलते हैं, संतान कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, पर वो तो भक्ति नहीं में नहीं आते हैं, उनके हृदय में वैराग्य जागृत नहीं होता है। वो क्या करते हैं, वो दारू पीने लग जाते हैं, स्मोकिंग करने लग जाते हैं, कुछ और करने लग जाते हैं, पर भक्त नहीं बनेंगे। पर विष्णु की स्पेशल विशेष कृपा अंग महाराज के ऊपर था कि उनका जब भौतिक स्तर पे गलती गड़बड़ हुआ उन्हीं के कर्मों के वजह से, उसको भगवान ने उनके हृदय में कुछ भक्ति और वैराग्य जागृत किया। तो हमको पहले चीज समझना चाहिए, जो वैराग्य या भक्ति है वो केवल भगवान और भक्तों के कृपा से ही जागृत हो सकता है। कोई भौतिक परिस्थिति भक्ति जागृत नहीं कर सकता है। अगर भौतिक परिस्थिति भक्ति जागृत कर लेता, पूरा हॉस्पिटल तो भक्तों से भर जाता, करेक्ट? हॉस्पिटल में कितने लोग मर रहे हैं बताइए, कितना भक्त हो रहे, तो हम इतना प्रचार क्यों कर रहे हैं, इतना समय बर्बाद क्यों कर रहे हैं, क्लास लेने का, सबको समझाने का, भगवत गीता पढ़ाने का, मंदिर बनाने का, तो इसे जरूरत ही नहीं है। क्योंकि अगर भौतिक परिस्थिति भक्ति जागृत कर लेता है तो मंदिर का, भक्तों का कुछ देन ही नहीं है जीवन में। पर भौतिक परिस्थिति भक्ति जागृत नहीं करता है। भक्ति तो केवल भगवान और भक्तों की कृपा से ही जागृत होता है। तो भगवान विष्णु का अंग महाराज के जीवन में कृपा क्या है कि उनकी भौतिक परिस्थिति को व्यवहार करके उनके हृदय में भक्ति जागृत हो गया। क्यों? क्यों? क्योंकि वो ध्रुव महाराज के वंश में आते थे। भगवान ध्रुव महाराज को प्रेम करते हैं और उनके वंश में भी जो भी आते हैं प्रेम करते हैं। भगवान ने सोचा कि उनको कुछ कृपा दिया जाए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है हमको जानना कि भक्ति किसी के हृदय में बिना भक्तों के कृपा के बिना, और भगवान कभी कृपा नहीं करेंगे जब तक भक्त आपके जीवन में इन्वॉल्व नहीं। क्योंकि वो ध्रुव महाराज के फैमिली में आ रहे थे, इसीलिए भगवान भी इन्वॉल्व हो गए, कृपा कर लिए। तो भगवान और भक्तों के बीच में भक्त ज्यादा महत्वपूर्ण है।
तो ये सबको समझ में आया? यस अंजू माता जी क्या समझ में आया बताओ। अंजू माता जी अभी बताएँगे क्या उनको समझ में आ गया, समरी बताएँगे हिंदी में।
हरे कृष्णा प्रभु की धन्यवाद।
हाँ।
प्रभु जी इसमें अंग महाराज के जैसे उनको भक्ति दी है ना हम्म, अंग महाराज गलती किए पहले कि वो विष्णु से अपना भौतिक चीज मांग लिए तो वो उनको मिल गया।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इसमें विष्णु की कृपा ये हुई कि वो उनको पुत्र तो मिल गया जिससे वो परेशान हो गए लेकिन उनके हृदय में भक्ति जागृत करवा के वो भगवान कृपा उन पे किए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये मतलब भक्ति कर सके ऐसा उनका सिचुएशन हुआ।
हम्म। हम्म।
और इसमें बताया कि भक्त जो होते हैं ना वो हमारे ऊपर कृपा करते हैं तभी हमारी भक्ति जागृत होती है।
हम्म। हम्म।
तो भक्त ज्यादा इम्पोर्टेंट है भगवान तभी कृपा करते हैं जब हमारे जीवन में भक्त आते हैं।
ओके।
और अंग महाराज के जीवन में ध्रुव महाराज वो ध्रुव महाराज के इससे बिलोंग करते थे इसलिए भगवान उनके ऊपर कृपा
हम्म। तो और भक्ति किससे नहीं जागृत होता है? कौन से परिस्थिति भक्ति जागृत?
भौतिक परिस्थिति से। भौतिक परिस्थितियों से।
भौतिक परिस्थिति से। भौतिक परिस्थितियों से भक्ति जागृत नहीं होता है। भौतिक परिस्थिति कितना भी खराब हो जाए वो भक्त नहीं बनेगा। नहीं तो हॉस्पिटल या फिर जहां जिसका बैंक अकाउंट बैंकरप्ट हो जाता है, दिवालिया हो जाता है, वो सब तो भक्त बन जाते हैं, पर वो भक्त नहीं बनते हैं। क्यों नहीं भक्त बनते हैं? क्योंकि भौतिक परिस्थिति भक्ति नहीं जागृत कर सकती है। ये साहाଯ୍य कर सकता है, ठीक है, भौतिक परिस्थिति के बारे में मैं देखा हूं बहुत सारे लोग मंदिर आते हैं जिनका कोई गुजर गया, इनका अकाल मृत्यु किसी हो गया, उनका हस्बैंड गुजर गया अकाल तरीके से, या फिर उनकी पत्नी गुजर गई, उनका बेटा गुजर गया, और इतना आके रोएँगे, इतना आके रोएँगे, इतना आके रोएँगे, प्रभु जी मेरे को बताइए, फिर हम उनको किताब देंगे, थोड़ा पढ़िए, हमसे बात कीजिए। वो एक महीना रोएगा, उसके बाद अपना जीवन, उसको कॉल भी करो फोन भी नहीं उठाएगा। ऐसे हमारे पास लोग आए हैं कि इतना प्रभु जी मेरा ये लॉस हो गया, मेरा कोई गुजर गया, मेरा वो हो गया, मेरा बेटा ऐसा समस्या हो गया, ये हो गया, वो हो गया। वो आएँगे, थोड़ा मंदिर आएँगे, कुछ समय आएँगे, फिर चले जाएँगे। तो भौतिक परिस्थिति भक्ति जागृत नहीं होगा जब तक एक भक्त की कृपा, भगवान की कृपा उसको नहीं मिलेगा। तो विष्णु अंग महाराज की दुख की कारण
नहीं।
नहीं है। कौन उनकी दुख की कारण है?
तो खुद अपने आप।
वो खुद। पर हालाँकि वो उन्होंने गलती किया, फिर भी विष्णु उस गलती को सुधार के उनको कृपा प्रदान किए। तो ये महत्वपूर्ण है, ये इधर बताया गया है।
तो और एक प्रश्न ये है तो ये सुन के कभी कभी नए भक्त लोग डर जाएँगे कि बाप रे विष्णु बहुत चालाक है इधर उधर काम कर लेगा, मेरे को ऐसे बेटा दे देगा, मेरा भौतिक वो चला जाएगा। क्या उत्तर है इसका?
Uh, Krishna is our well-wisher and will never do anything uh, which is not good for us.
Okay, भगवान हमारे सुहृद हैं, करेंगे नहीं। और कि, और कौन क्या बताएगा कि अगर भगवान हमारे साथ हाँ हाँ यस
हरे हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ।
प्रभु जी अगर हम भक्ति में हैं या नहीं भी है दुख तो हमारे जीवन में है ही है ना।
हाँ।
लेकिन अगर हम अच्छे से कृष्ण की भक्ति करेंगे भक्तों का संग पकड़ के सही तरीके से तो हमारे जीवन में जो दुख जैसे इनकी में भगवान काट के इनको सही होती है तो वैसे होगा।
हम्म।
दुख तो रहेगा ही जीवन में अगर हम कृष्ण भक्ति नहीं भी करें तो भी तो दुखी है ना।
हम्म। नहीं वो तो ठीक है बट इधर भगवान विष्णु ने अंग महाराज के जीवन को ऐसे ऐसे कर दिया तो क्या पता भगवान विष्णु हमारे साथ भी ऐसे कर लें।
तो सही तरीका है। तो भगवान विष्णु ने उनके लिए तो अच्छा ही किया ना गलती तो सारा खुद अंग महाराज का था वही तो बोल रही हूँ कि अगर हम दूसरे के लिए भक्ति करते हैं
वो तो आप आप समझ रहे हैं ना, बाहर के लोग नहीं समझेंगे ना, इसीलिए तो भगवान विष्णु से सब डरते हैं।
नहीं जैसे भक्तों का संग अगर हम समझेंगे तो कभी डरेंगे नहीं भगवान कृष्ण की भक्ति करने से। तो हमको इसके लिए भक्त का संग होना ज़रूरी है।
तो क्या गारंटी है कि भगवान विष्णु आपके साथ ऐसे नहीं करेंगे? यस ध्रुव प्रभु कुछ बोल रहे हैं।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ।
भगवान विष्णु किसी के साथ कुछ नहीं करते हैं।
हम्म।
हमारे दुख जो है वो हमारे प्रारब्ध हैं, हमारे पिछले जन्म का किया धरा है।
हम्म। हाँ हाँ।
भगवान ज़्यादा में ज़्यादा ये कर सकते हैं कि आप अगर उनकी भक्ति करते हैं तो वो उसको उसमें से भी पॉजिटिव निकाल के देंगे आपको, but भगवान कुछ नहीं करते।
करेक्ट this is करेक्ट तो और को और कोई और कोई कुछ बोलेगा? This is correct
Everything, Prabhuji, everything happening due to our karma.
नहीं everything is happening due to our karma ये भी गलत है। Something is God is also involve सब कुछ कर्म में हमने आपको बताया था ना, सब कुछ कर्म से हो रहा है, ये गलत है। सब कुछ भगवान कर रहे हैं, ये गलत है। मिश्रण है, ठीक है ना? मिश्रण है। यस और कोई? हाँ।
प्रणाम प्रभु जी हमारे वजह से वो फल
प्रभु जी जैसे अभक्त को
हाँ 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 हाँ।
देते हैं। जो इच्छा ज़ाहिर करते हैं उसके अकॉर्डिंग भगवान हमें फल देते हैं।
क्या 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 बोलिए?
इच्छा की वजह से भगवान हमें वो फल देते हैं।
ओके, हमारा इच्छा के अनुसार होता है। और कोई और कोई बोलेगा?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ।
प्रभु जी जो इग्नोरेंस की वजह से ही जो नया भक्त है, जो भक्ति का तत्व नहीं जानता है वो भागेगा।
हम्म। हम्म हम्म
वो सोचेगा कि विष्णु ही जो है वही जिम्मेदार है।
हम्म
लेकिन अगर वो भक्त का संग करेगा या कोई ऐसे संप्रदाय से जुड़ेगा जिससे उसको भक्ति का ज्ञान प्राप्त होगा तो उसके तो फिर धीरे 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 वो ये समझने लगेगा, जैसे कि हम लोग समझने लगे हैं, क्योंकि हम लोग के जीवन में भी दुख है, ऐसा नहीं है, लेकिन जो हमारा रिएक्शन है वो कम हो गया है और अब हम समझने लगे हैं कि हम स्वयं कारण हैं।
हम्म। हम्म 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 करेक्ट। पर प्रश्न ये पूछता है कि भगवान हमारे जीवन में कितना इंटरैक्शन करते हैं, ये प्रश्न है।
हरे कृष्णा।
प्रभु जी अगर हम भगवान को सरेंडर
हाँ, भगवान को सरेंडर,
तो प्रभु जी जैसे कि कृष्णा बुक में भी लिखा है कि अब भक्त को माया देवी कंट्रोल करते हैं, भक्त को कृष्णा। तो कृष्णा हमारे पेरेंट्स की तरह है और वो कभी भी जैसे अंबानी का आपने एग्जाम्पल दिया था एक बार कि उनके एम्प्लॉय को उनकी मैनेजमेंट संभालती है लेकिन बच्चों की टेक केयर खुद करते हैं।
ओके, हाँ, हम्म हम्म हम्म
तो अगर हम भगवान को सरेंडर करते हैं तो वो हमारी टेक केयर करेंगे अच्छे से।
हम्म
जैसे कि पेरेंट्स ने हमें कभी।
ओके, भगवान को हम सरेंडर करेंगे। तो ये, ये ठीक है, बट इसमें थोड़ा सा और डिस्क्रिप्शन की जरूरत है जो इधर हम लिखे हैं, तो ये आप ध्यानपूर्वक देखिए। तो जो तीन प्रकार के लोग होते हैं, एक होते हैं जो भक्त जिनका अभी भी कुछ भौतिक इच्छाएं है, मतलब पूरा शुद्ध नहीं हुए हैं। एक है भक्त जो अभी भी उनके हृदय में भौतिक इच्छाएं हैं और वो संपूर्ण रूप से शुद्ध भक्त नहीं बने हैं, वो एक कैटेगरी के हैं। दूसरा कैटेगरी के हैं जो है शुद्ध भक्त, देखिए इधर लिखा हुआ है प्योर डिवोटी, शुद्ध भक्त। और तीसरी कैटेगरी के हैं जो है भौतिकवादी लोग, वो भक्ति वक्ति से उनका कुछ लेना देना नहीं है, इस जीवन में ही रहना है, सब कुछ इस जीवन में करना है, उनको आध्यात्मिकता से, भक्ति से, भगवान से कुछ लेना देना नहीं है। सो ये तीन कैटेगरी के लोग होते हैं। तीन कैटेगरी के लोगों के लिए भगवान तीन प्रकार के साथ तरीके से डील करते हैं। सो जो थर्ड कैटेगरी के लोग हैं, जो है भौतिकवादी लोग, जिनको भगवान से कुछ लेना देना नहीं है, भगवान भी उनके साथ कुछ लेना देना नहीं करते हैं। भगवान क्या करते हैं? भगवान उनको कर्म की जो सिस्टम है और देवता और भौतिक शक्ति जो है दुर्गा देवी, उनको हैंड ओवर कर देते हैं। समझ में आ रहा है? ये है भौतिकवादी लोग। उनको भगवान क्या करते हैं? उनको बिल्कुल डील ही नहीं करते हैं, उनको जीवन के बारे में बिल्कुल इंटरफियर नहीं करते हैं, कुछ नहीं करते हैं उनके जीवन के साथ, उनको बस हैंड ओवर कर देते हैं, भाई आप देखो वो हम हमारे साथ रहना नहीं चाहता है और इसीलिए हम उसके साथ डील करना नहीं चाहेंगे, आप देख लीजिए वो जो अच्छा कर रहा है उसको रिवार्ड दे दीजिए, और जो बुरा कर रहा है उसको दंड दे दीजिए। समझ में आ रहा है? क्योंकि वो भगवान के साथ डील ही नहीं करना चाहता है, भगवान से द्वेष करता है, भगवान को मानता ही नहीं है, तो भगवान क्या करते हैं, उसको साथ कुछ नहीं करते हैं, उसके जीवन के साथ भगवान बिल्कुल इंटरफियर नहीं करते हैं, राइट? उसके जीवन के साथ संपूर्ण रूप से देवता लोग, नवग्रह और भौतिक शक्ति पूरा इंटरफियर करते हैं, वो और उसका कर्म। और कब इंटरफियर करते हैं भगवान? अगर कोई देवता लोग, भौतिक शक्ति उनके साथ इनजस्टिस किया, देन कृष्णा इंटर्स। धर्मस्य ग्लानि, जब बोलते हैं ना यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, भगवान कब आते हैं? जब कोई धर्मस्य ग्लानि होता है, कोई देवता हो, राक्षस हो, कोई भी इनजस्टिस करता है, सिस्टम के विरुद्ध जाता है, वो देवता भी जा सकता है और राक्षस भी जा सकता है। जब ये आता है भगवान फिर सिस्टम को सेटअप करके फिर चले जाते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये है मटेरियलिस्टिक लोग। दूसरा है शुद्ध भक्त। शुद्ध भक्त अपने को पूरा दे देता है, भगवान, भगवान उसके जीवन को पूरा चलाते हैं, जैसे भगवान अर्जुन का रथ चलाते हैं। अर्जुन और कुछ नहीं करेगा, जो भगवान बोलेंगे वही अर्जुन करेगा। भगवान बोलेंगे मारो, मारेगा अर्जुन। भगवान बोलेंगे मारना बंद करो, बंद कर देगा। भगवान बोलेंगे शादी करो, शादी कर लेगा। भगवान बोलेंगे संन्यास ले लो, संन्यास ले लेगा। तो वो है शुद्ध भक्त। अब हम जो है ना, ना हम भौतिक हैं पूरा, ना हम पूरा शुद्ध भक्त बन गए, हम पूरा बीच वाले कैटेगरी में है। समझ में आ रहा है ना? जैसे एक होता है कच्चा आम, एक होता है पक्का आम। तो हम क्या है, पूरा पके नहीं है और थोड़ा कच्चा भी है। तो ये है हमारा कंडीशन, ये है हमारा फर्स्ट कैटेगरी जो इधर लिखा हुआ है। तो फर्स्ट कैटेगरी के लोगों के लिए भगवान कैसे करते हैं, भगवान उनको चॉइस देते हैं, रास्ता दिखा के चॉइस देते हैं कि ये भी एक रास्ता है, ये भी एक रास्ता है, और उसको फ्रीडम देते हैं कौन से रास्ते पे तुम चलना चाहता है। और उस रास्ते पे, जिस रास्ते पे लड़का चला, उस रास्ते पे चलने के बाद उस रास्ते को किस तरह, उस रास्ते में भी भगवान भक्ति को और ऐड कर सकते हैं, उसको हेल्प कर सकते हैं, उसमें जो बेस्ट गाइडेंस हो वो देते हैं। पर रास्ता चुनने का जिम्मेदारी किसका? भगवान का नहीं, वो भक्त का। पर शुद्ध भक्त का रास्ता चुनने का जिम्मेदारी भी भगवान का होता है। भगवान उसको रास्ता भी चुन करके देते हैं, नहीं तुमको यही रास्ते पे जाना है। ये हमारे जैसे भक्तों को भगवान नहीं करेंगे। हमारे जैसे भक्तों को क्या भगवान करेंगे? तुम चूज करो, मैं उस रास्ते पे क्या अच्छा हो सकता है मैं देखता हूं क्या करना है। समझ में आ रहा है?
और कभी-कभी हम जैसे भक्त हमारे कर्मों के अनुसार हम रास्ता चूज करते हैं, कभी-कभी हम भक्तों के गाइडेंस लेकर रास्ता चूज करते हैं। अगर हम भक्तों का गाइडेंस लेके, गुरु वर्गों का गाइडेंस लेके चूज करेंगे तो सबसे अच्छा हमारे लिए होगा। पर कभी-कभी हम हमारे कर्मों के अनुसार भी कुछ रास्ता निर्णय कर लेते हैं। तो पर हमको समझना चाहिए उस रास्ते पे जो भी सबसे बेस्ट होगा वो भगवान हमको देंगे। पर रास्ता चुनना हमारी जिम्मेदारी है, रास्ते में चलना हमारी जिम्मेदारी है। भगवान रास्ता हमारे लिए चुनेंगे नहीं, रास्ता में चलने का जो वो है आपको निर्भर निर्धारित करना है। पर भगवान गाइडेंस देंगे इस रास्ते पे कैसे तुम क्या कर सकता है। तो ये है हम जैसे भक्तों का भगवान कैसे हमारे साथ डील करते हैं। और हम जितना जितना शुद्ध बनते जाएँगे उतना उतना भगवान हमारे जीवन में इंटरफियर करने लग जाएँगे। क्योंकि देखिए भगवान इंटरफियर करेंगे हमारे जीवन में, हस्ताक्षर, इंटरफियर को क्या बोलते हैं? हस्ताक्षेप, करेक्ट?
हाँ, yes.
हस्ताक्षेप। तो हमारे जीवन में हस्ताक्षेप करेंगे जितना हमारा शरणागति बढ़ेगा। हम तो बोल देते हैं कि हम भगवान, हम शरणागत हैं, पर भगवान हमारे हृदय में भी देख रहे हैं कि ये बोल तो रहा है शरणागत है, पर हृदय में अभी भी भौतिक इच्छाएँ हैं। तो इसलिए भगवान हमारे जीवन में उतना ही हस्ताक्षेप करेंगे जितना हमारा हृदय शुद्ध हुआ है। तो इसीलिए भगवान हमको क्या करेंगे, ऑप्शन देंगे, ठीक है तुम गुरु वर्गों को भी गाइडेंस लेके कर सकता है, तुम अपना मन का भी गाइडेंस ले सकता है, तुम इसका भी गाइडेंस ले सकता है, तुम देखो क्या करना है करो। He will not interfere with our free will. हमारी जो इच्छा है, फ्री विल को क्या बोलेंगे हिंदी में, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, उस स्वतंत्रता के साथ भगवान हस्तक्षेप नहीं करते हैं।
स्वाधीन स्वतंत्र।
तो कैसे भगवान हस्तक्षेप कर सकते हैं? जब हम और ज्यादा से ज्यादा शरणागत होंगे और हमारे हृदय शुद्ध होगा। तो जितना ज्यादा धीरे धीरे शरणागत होंगे और भगवान को कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ ये शुद्ध हो रहा है, तो ये फिर भगवान हस्तक्षेप करने लग जाएँगे। तो इसीलिए हमको डरना नहीं चाहिए कि बाप रे भगवान भी अगर हमारे जीवन में पांडव जैसे हस्तक्षेप कर लिए, पांडव लोगों का तो क्या हालत हो गया, ऐसे हो गया तो कैसे होगा। भगवान करेंगे नहीं। भगवान हमसे दस गुना ज्यादा, अनंत गुना ज्यादा होशियार हैं। हम भगवान हमको अच्छे से जानते हैं और हमारा हित के लिए कभी-कभी हमारे संपूर्णता से हमारी स्वतंत्रता के साथ भगवान खिलवाड़ नहीं करेंगे। जब तक भगवान को संपूर्ण रूप से कॉन्फिडेंस नहीं आ जाता है कि ये व्यक्ति शुद्ध हो गया है, भगवान हमारी जो भौतिक इच्छाएँ हैं संपूर्ण रूप से छीनेंगे नहीं। समझ में आ रहा है? तो धीरे-धीरे ये भक्ति एक धीरे-धीरे कार्य करने वाला, जैसे मेडिसिन होता है, है कि नहीं? हाँ? तो डॉक्टर जनरली क्या करता है? इसको आप अगर समझ जाएँगे तो समझ जाएँगे कि भगवान जैसे डॉक्टर हैं। तो डॉक्टर क्या करता है? एक बीमारी होता है, बीमारी में दो चीज देता है। कौन बता पाएगा क्या दो चीज दिया जाता है बीमारी में? और बीमारी में बहुत पेन है, क्या है? जब एक पेनफुल बीमारी होता है,
मेडिसिन।
Painkiller,
हाँ वेरी गुड, सो
antibiotic,
हाँ एक पेन किलर दिया जाता है और एक है Medicine दिया जाता है, एंटीबायोटिक जो क्योर करे डिजीज को, करेक्ट?
antibiotic.
हाँ, तो सो पेन किलर क्या है? Some material enjoyment, material happiness. Medicine क्या है? हरि नाम, आध्यात्मिकता, वो सब। तो भगवान भी एक डॉक्टर की तरह, क्योंकि हम खाली मेडिसिन झेल नहीं पाएँगे। अगर आप सबको बोल दिया जाए कि अभी हर दिन भागवतम क्लास होगा दो घंटे का, कितने लोग आएँगे? हाँ? हर, हर हफ्ता भागवतम क्लास एक घंटा होता है तो बाप रे बहुत मुश्किल हो जाता है, करेक्ट? हाँ, तो भगवान को भी पता है उसको केवल मेडिसिन देंगे तो, और हम, आप सोचिए कि हमको सततम कीर्तयंतो माम करना है, पूरा दिन भर हरि नाम करना है हमको। अभी हमको हफ्ते में एक घंटा में ही हमारा, बाप रे प्रभु जी कितना प्रेशर डालते हैं, वीडियो ऑन करना है, ये करना है, वो करना है। तो इसलिए भगवान क्या करते हैं, ठीक है हफ्ते में तुम जो करना है करो, हर दिन थोड़ा माला करो और हफ्ते में एक, एक क्लास सुनो, इतना करो। फिर धीरे धीरे हमारा जब प्रगति होगा तो हमारा पेन किलर बंद होगा और मेडिसिन, खाली मेडिसिन हरिनाम से ही हमारा जीवन चल जाएगा। पर अभी हम, हमारा अभी भी थोड़ा भौतिक इच्छाएँ हैं, तो भगवान भी हमको ठीक है थोड़ा हमारी भौतिक इच्छाएँ भी संपूर्ण कर लेते हैं, पूर्ण कर लेते हैं, तो हम भी थोड़ा खुश रहते हैं, मैनेज हो जाता है। तो इस तरह भगवान बहुत कृपालु हैं, दयालु हैं, उनको पता है कि हमारे हृदय में क्या चल रहा है, तो सबको मैनेज करते हुए भगवान धीरे-धीरे हमारा एक भक्त का प्रगति करवाते हैं, पर इंटरफेरेंस नहीं करते हैं, हस्ताक्षेप नहीं करते हैं। जितना हम शरणागत करते हैं उतना ही हस्ताक्षेप करते हैं। अगर हम 10% शरणागति किए हैं तो 10% हस्ताक्षेप करेंगे और 90% हमारा कर्म हमको भुगतना पड़ेगा। समझ में आ रहा है आपको?
If we have surrender ten percent, ninety percent हमको कर्म भुगतना पड़ेगा, टेन परसेंट हमारा कर्म जाएगा। तो उसी तरह भगवान भी देख के हमारे साथ डील करते हैं। ओके, तो इसलिए हमको भगवान से डरना नहीं है कि बाप रे भगवान सब कुछ लेके चले जाएँगे और हमको रास्ते पे छोड़ देंगे। भगवान कभी किसी को ऐसे नहीं करते हैं, शरणागति के अनुसार ही भगवान करते हैं। पांडव लोगों की तरह भगवान हमारे साथ डील नहीं करेंगे। समझ में आ रहा है ना? सोचिए द्रौपदी का कैसे, आ? द्रौपदी को किस तरह गुजरने, लोग हम, हमको बोलते हैं कि प्रभु जी भगवान इतना कष्ट दे रहे हैं हमारे जीवन में। अरे द्रौपदी के बारे में सोचिए, हाँ, वो भगवान की सखी है और भगवान ने क्या किया उनके साथ। तो भगवान हमारे साथ ऐसे कुछ करेंगे नहीं, शुद्ध भक्त के साथ करेंगे। और क्यों करेंगे? ताकि कुछ शिक्षा देने के लिए वो करेंगे। शुद्ध भक्त उनके कठपुतली हैं। कठपुतली क्या बोलते हैं? कठपुतली, पपेट, पपेट, पपेट है, पपेट। ओके, सो दूसरा प्रश्न ये है कि भगवान ने अंग महाराज, देखिए ध्रुव महाराज और अंग महाराज के बीच में एक कंपैरिजन है। दूसरा प्रश्न, ध्रुव महाराज को, ध्रुव महाराज का भी भौतिक इच्छाएँ थी और अंग महाराज का भी भौतिक इच्छा था। तो भगवान ने ध्रुव महाराज को भौतिक इच्छा पूर्ण किया और अच्छे से किया, उनका जीवन में कुछ ऐसे बड़ा उतार चढ़ाव नहीं हुआ। और अंग महाराज के जीवन में भगवान ने ऐसे कर दिया। दोनों का तो भौतिक इच्छा था, ऐसे नहीं कि ध्रुव महाराज का भौतिक इच्छा। तो इससे भगवान अंग महाराज के जीवन में ऐसे किया और ध्रुव महाराज के जीवन में ऐसे क्यों किया, ये प्रश्न है जो अभी तक उत्तर नहीं दिया। बोलिए। यस, रीता माता जी बोल दिए हैं, हाथ उठाए जो बोला नहीं। यस, ज्योति माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ,
प्रभु जी ध्रुव महाराज जो है वो शुद्ध भक्त नारद जी का उन्होंने गाइडेंस लिया था इसलिए, और अंग महाराज जो है वो पुरोहितों के और देवताओं के उसके गाइडेंस लिए थे इसलिए उनके।
हाँ, very good, very, this is the right answer. और किसी के पास कुछ उत्तर है? आपको समझ में आया? सबको सुनने में आया क्यों भगवान ध्रुव महाराज और अंग महाराज को डिफरेंट दिए? तो भगवान के पास पहुँचने का दो तरीका है, इधर लिखिए दिखा हुआ है। तो दो तरीका है, एक है शुद्ध भक्तों के द्वारा पहुँचना और एक है मैनेजरियल पाथ, पुरोहित, डेमीगॉड, देवता। सो मैनेजरियल पाथ अगर लेंगे तो आपका कर्म भी रहेगा उसके साथ, राइट, और वो इस भौतिक जगत का रहेगा। बट ध्रुव शुद्ध भक्तों का संस्पर्श में आएँगे तो आपका जीवन दूसरा हो जाएगा। तो ये, ये एक महत्वपूर्ण चीज है। और कौन क्या बताएगा?
और क्या ध्रुव महाराज और अंग महाराज में अंतर है? और एक भी अंतर है।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हाँ बोलो।
ध्रुव महाराज एकदम शुद्ध हो गए थे बाद में, जब भगवान ने उनको दर्शन दिया, उनके सर पे हाथ रखा, तो भौतिक इच्छाओं से एकदम वो मुक्त हो गए थे उसके बाद।
बट पहले तो शुद्ध नहीं हुए थे ना?
हाँ जी, पहले शुद्ध नहीं थे।
हाँ तो फिर और क्या हुआ?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ।
प्रभु जी ध्रुव महाराज भगवान को पाना चाहते थे और अंग महाराज अपनी भौतिक इच्छा मतलब पुत्र के लिए सब कर रहे थे।
ओके, ध्रुव महाराज भगवान को प्राप्त करना है। ध्रुव महाराज तो भौतिक इच्छा के लिए प्राप्त कर रहे थे, भगवान से भौतिक इच्छा ले रहे थे। अंग महाराज भी भगवान से भौतिक इच्छा ले रहे थे।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ।
अंगद महाराज ने अपने आप को खुद ही इसी परिस्थिति में डाला था
ओके। हम्म, हम्म,
और अपने फ्री विल का गलत यूज किया।
ओके। हम्म, ओके। अंग और ध्रुव में क्या अंतर है?
हरे कृष्ण प्रभु।
हाँ, और एक लास्ट कौन बोल रहा है?
प्रभु जी, ध्रुव महाराज के गुरु के रूप में उनकी माँ भी थी और नारद मुनि तो थे, यंग महाराज के पास कोई ऐसा गुरु नहीं था।
ओके, अंग महाराज के पास गुरु नहीं था, वो सही है, उत्तर है। दूसरा चीज है, एक तो ये उत्तर हो गया आप जो बोले कि अंग महाराज ने पुरोहित लोगों का शरणागति किया, ध्रुव महाराज ने शुद्ध भक्तों का शरणागति। दूसरा चीज है, ध्रुव महाराज बहुत ऑनेस्ट थे। He was very honest. Honest को क्या बोलते हैं हिंदी में?
ईमानदार। ईमानदार।
ईमानदार थे। ध्रुव महाराज अपनी भौतिक इच्छाओं को छुपाने का कोशिश मत किए। अंग महाराज किए किए मेरे को राज्य चलाना है, कैसे राज्य चलाऊँगा। वो अगर बोल देते मेरे को बेटा चाहिए, राज्य भूल जाओ, मेरे को बेटा चाहिए। सो ध्रुव महाराज ऑनेस्ट थे। ये एक ध्रुव महाराज की अच्छा क्वालिटी था। Dhruv Maharaj was very honest. He was not trying to hide his uh, material desires, and because he was honest, that's why uh, um, also another uh, this is also another point. But most important, जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है, ध्रुव महाराज ने नारद मुनि का शरणागत लिया। तो क्योंकि नारद मुनि का शरणागति लिया तो इसलिए ध्रुव महाराज का ऐसे uh, हो गया। ठीक है, ओके, नेक्स्ट। हम्म, तीसरा प्रश्न है, अंग महाराज ने जब उनके साथ जीवन में ये सब असुविधाएँ आई, अंग महाराज इस जीवन की असुविधाओं में भगवान का हाथ देखा।
तो आप कैसे और कोई भी कैसे भगवान का हाथ देख सकता है और क्या-क्या समस्याएँ आती है जब हमारे जीवन में कुछ अड़चने आती हैं, गड़बड़ आता है, दुख आता है, क्या-क्या समस्याएँ आती है जिसके वजह से हम भगवान का हाथ नहीं देख पाते हैं। समझ में आ गया प्रश्न? क्या-क्या चीजों के वजह से हम अपने जीवन में भगवान का हाथ नहीं देख पाते हैं जब जीवन में समस्याएँ आती है? कौन बता पाएगा?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ, कौन बोल रहा है? नाम पहले बोल दो।
जी सतनाम प्रभु जी।
हाँ, बताइए।
धन्यवाद प्रणाम प्रभु जी।
हाँ,
प्रभु जी, अंग महाराज के इसमें कोई गुरु नहीं था उनके इसमें।
ओके।
सबसे पहले हमारे जीवन में गुरु होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे को कर्म फल तो मिलता ही रहेगा और इस जीवन में आए तो उनको भी मिल रहा था, लेकिन उनके जीवन का सबसे बड़ा वो था कि कोई गुरु नहीं था, इसलिए वो परिस्थितियों से भाग रहे थे।
हम्म हम्म
अगर गुरु मिलता तो उसको वो उस तरीके से आगे ट्रीट कर सकते थे।
ओके।
अगर हमें गुरु मिलता है, उनके शरणागति करते हैं तो हम परिस्थितियों से निकल सकते हैं।
ओके, ये एक है। और हमारे जीवन में क्या किस चीजों के वजह से हम इस भगवान का हाथ नहीं देख पाते हैं? एक तो है गुरु वर्ग नहीं रहेंगे तो देख नहीं पाएँगे, और क्या?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ
प्रभु जी, जब हम किसी चीज के पीछे एकदम अट्टी करके पड़ जैसे अंग महाराज पड़ जाते हैं, एकदम जिद पकड़ ले और खुद को ही सब समझने लगे कि हम कैसे भी प्राप्त कर सकते हैं, उस समय हम भूल जाते हैं कोई भी चीज को कि ऊपर का भी कोई।
हाँ। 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 हाँ, तो अगर हम समझते हैं कि मेरे शक्ति से ही मेरे को सब कुछ मिलेगा, तो ये अगर हम समझते हैं तो भगवान का हाथ नहीं देख पाएँगे। ये एक सही चीज है। और कोई कुछ?
एक हम लोग अपने आप को छुपाते हैं।
हाँ,
हम लोग अति प्रयास करने लगते हैं।
ओ धीरे धीरे बोलो, एक एक करके बोलो, समझ में नहीं आ रहा है।
Hare Krishna Prabhu.
हाँ हाँ, तो पहला चीज हमारे एक, एक कौन बताया, पहला चीज सपना माता जी बोले कि अगर if there is no proper guru then it is difficult to see Krishna's hand. Second बोले जब हम अपना एंडेवर को, हमारी जो प्रयास है उसको अगर सुप्रीम मानेंगे, उससे ही मैं सब कुछ कर लूंगा, तो हम भगवान का हाथ हमारे जीवन में नहीं देख सकते हैं। और क्या?
अपने को छुपाते हैं प्रभु, अपने सही बात, अपनी बात जो है वो गुरु वर्गों के सामने नहीं रखते हैं।
हाँ, व्हेन वी आर डिसऑनेस्ट, अंदर कुछ बाहर कुछ, मन में कुछ, है? सोच रहा है कुछ, बोल रहा है कुछ, आ, कर रहा है कुछ। जब हमारी आ, सोच, थिंकिंग Words speech and action ये दोनों मैच नहीं होता है। यस और कोई?
हरे कृष्णा प्रभु जी धन्यवाद।
हम्म।
प्रभु जी शरणागति गुरु और भगवान के प्रति जब हमारा नहीं रहता है।
ओ ये हो गया वो हो गया ये वन नंबर हो गया। यस और कोई?
प्रभु जी भक्तों का साथ नहीं होता है जब भक्तों का साथ नहीं।
ओके हाँ साधु का संग नहीं होता है तो कर नहीं पाते हैं यस
अगर गुरु पे पूर्ण विश्वास ना हो तो भी नहीं हो सकता प्रभु जी।
वो ठीक है वो लिख लिया गुरु वर्गों का लिख लिया। और एक बहुत महत्वपूर्ण चीज आ,
प्रभु जी जब भगवान से प्रेम नहीं रहता है तब।
ओ तो वो तो सब सुप्रीम हो गया सुप्रीम हो गया वो तो प्रेम तो सुप्रीम हो गया प्रेम तो है एक चीज आप सब हाँ?
मोह अहंकार प्रभु जी। अरे मोह और अहंकार।
मोह और अहंकार तो लिख दिया दो नंबर पॉइंट में। एक चीज आप सब भूल रहे हैं।
प्रभु जी डिप्रेशन या फ्रस्ट्रेशन।
ओके डिप्रेशन हो गया वो सब हो गया। एक
देने के लिए अति प्रयास करना प्रभु जी।
हाँ हाँ।
किसी भी चीज़ के लिए अति प्रयास करना।
वो लिख लिया अति प्रयास लिख लिया। एक चीज आप सब भूल रहे हैं कब हम भगवान का हाथ नहीं रखते।
प्रभु जी
हाँ।
प्रभु जी हम चाहते हैं कि हमारे हिसाब से चीजें हो मतलब हम मतलब भगवान की मर्ज़ी नहीं देखना चाहते मतलब जो मैं बोलती हूँ वो सही है बाकी ये गलत है।
हाँ।
कई बार हम मतलब इस दृष्टिकोण से जब चीजों को देखते हैं तो तब दिक्कत होती है प्रभु जी।
हम्म।
हम लार्जर एस्पेक्ट नहीं देख पाते छोटा देखते हैं हम।
ओके ओके। ओके माई
प्रणाम। हमारी आसक्ति की वजह से हम भगवान को नहीं देख पाते।
क्या क्या क्या?
हमारी आसक्ति हम अपना मतलब किसी चीज़ों से इतने ज़्यादा आसक्त जाते हैं कि भगवान के हाथ को नहीं देख
ओके हमारी आसक्ति।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
हाँ बोलो अल्पा माता जी रुको एक एक करके एक एक करके। हाँ अल्पा माता जी बोलेंगे फिर
प्रभु जी हम दुख में इतना उलझ जाते हैं कि हम कहीं और देखना ही नहीं चाहते हैं तो भगवान कहाँ से दिखेंगे हमें?
हाँ या तो एक्चुअली वो हमारा इमोशंस हमको इतना ओवरवेलमिंग हो जाता है तो हम हाँ तो हमारा आँख वाँख सब बंद हो जाता है उसी को वो करने के लिए।
हमें कुछ समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है।
हाँ ऐसे देखा आपने मैंने एक जन को देखा है वो रो रहा था और सर को पूरा फटक रहा था पटक रहा था आ मेरा दादी चली गई दादी चली गई दादी चली गई। मेरे को लग रहा तुम भी चला जाएगा ऐसे करेगा तो। <laughs> दादी तो गई और तुम भी जाएगा। <laughs> और मैं उसको पकड़ रहा हूँ दादी चली गई वो सही में उसको खून बहने लग गया दादी चली गई दादी चली गई वो हमारा कुक था।
मेरा कुक था वो। हो इतना मार मार के मार मार के सही में ज़ोर ज़ोर से, मैं कभी ऐसे नहीं देखा था किसी को। और मैं सोच रहा था ये भी चला जाएगा, दादी तो गई। तो कभी कभी ऐसे आदमी अपने इमोशन से ओवरवेलम हो जाता है कि वो कुछ देख नहीं पाता है, सुनने के लिए भी तैयार नहीं होता। ये एक सही चीज़। हाँ और?
कठिन परिस्थिति में विचलित हो जाते हैं।
हाँ विचलित हो जाते हैं, वो तो ठीक है। और कुछ और कुछ? एक चीज़ आप नहीं बोल पा रहे हैं, एक जन, एक चीज़ बहुत।
प्रभु जी हम लोग माया में इतना आसक्त है माया में।
अरे सब माया में है। माया में तो सब है, वो तो सुप्रीम आंसर है। किसी भी प्रश्न का उत्तर आप बोल सकते हैं हम माया में हैं इसीलिए हमारा ऐसे परिस्थिति है। और एक उत्तर बोल सकते हैं हमारा कृष्ण प्रेम नहीं है इसीलिए हमारा परिस्थिति है। ये सुप्रीम आंसर है, कहीं पे भी लगा सकते हैं।
प्रभु जी जो लोग बहुत लोग अपने आप को ही भगवान समझने लगते हैं।
ओके, अपने आप को भगवान, ओके, अपने आप को भगवान समझ। आवाज़ आ रहा है, म्यूट कर लो, म्यूट कर लो। हाँ, तो और एक पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, वो भगवान हमारी वेल विशर है, सुहृत है, वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं। उनके ऊपर ये विश्वास नहीं है कि भगवान हमारी सुहृत है। <clears throat> उनको लगता है कि ये जो दुख मिल रहा है, सुख मिल रहा है, वो भगवान मेरे को दे रहे हैं। तो ये अगर समझ एक व्यक्ति का नहीं हुआ तो जरूर भगवान को कोसेगा और भगवान का हाथ नहीं देखेगा। और वो देखेगा भी तो वो भगवान को कंप्लेन करेगा, ब्लेम करेगा, कर्स करेगा, श्राप दे देगा, जैसे गांधारी ने श्राप दिया था। याद है आपको? गांधारी ने श्राप दिया है? क्यों श्राप दिया? क्योंकि उसको लग रहा था कि कृष्ण मेरा बुराई किया। आजिफ दुर्योधन कितना अच्छा था, सोचो, कृष्ण मेरे साथ ने बुराई किया और दुर्योधन सब सही किया। तो वो जब तक समझेंगे नहीं कि भगवान मेरे सुहृत हैं, सुहृत्तम हैं, सबसे जितने सारे दोस्त हैं मेरे, जितने सारे बंधु हैं, बांधव है, त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्यां द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। इसलिए बचपन से ये सिखाया जाता है लोगों को कि भगवान सब कुछ है हमारे और सबसे ज्यादा सुहृत्तम भगवान ही है। तो अगर किसी का ये इसके ऊपर श्रद्धा नहीं है, विश्वास नहीं है कि भगवान मेरे सबसे ज्यादा सुहृत हैं, अगर कुछ मेरे साथ हो रहा है ये मेरे कर्मों के वजह से हो रहा है और भगवान उस कर्म को कम करके दे रहे हैं, तब व्यक्ति भगवान का हाथ नहीं देख पाएगा। भगवान किसी में हाथ लगाते हैं मतलब आप देखिए, भगवान ने कुब्जा को हाथ लगाया, क्या हो गया कुब्जा का? खराब हो गया या अच्छा हो गया बताइए? हाँ, खराब था अच्छा हो गया।
अच्छा हो गया।
उसका कितना खराब कर्म हुआ होगा सोचो। एक तो कुबड़ी थी और ऊपर से कंस की सर्वेंट थी, चाकर थी। जैसे ही भगवान ने हाथ लगाया वो सुंदर हो गया, है कि नहीं? कुब्जा बदल गई। हम्म। तो भगवान जिसके ऊपर हाथ लगाते हैं, पूतना को भगवान ने स्पर्श किया, क्या हो गया पूतना का? पूतना धात्री बन गई। हाँ? तो भगवान हमारे जीवन में किसी भी तरीके से अगर स्पर्श करेंगे, हमारा जीवन तो अच्छा ही होगा। ये श्रद्धा हमारा होना चाहिए। भगवान ने शिशुपाल को मारा, गति दे दिया। भगवान ने हिरण्यकशिपु को मारा और मुक्ति दे दिया। तो भगवान अगर हमारे जीवन में स्पर्श करते हैं तो हमारा जीवन ही इम्प्रूव होगा, डिग्रेड नहीं होगा। तो ये श्रद्धा होना चाहिए, तब जाके हम भगवान के हाथ को देख पाएँगे और समझ पाएँगे कि भगवान जो भी कर रहे हैं वो अच्छाई के लिए हो रहा है और जो गड़बड़ हो रहा है वो मेरे वजह से हो रहा है। जो गड़बड़ हुआ है, जो गड़बड़ हो रहा है और जो गड़बड़ होने वाला है वो केवल मेरे वजह से हो रहा है, और जो भी उसमें अच्छा हुआ वो केवल भगवान के वजह से हो रहा है। तो ये श्रद्धा व्यक्ति का होना चाहिए, क्योंकि भगवान जिस भी व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप किए हैं, हाथ लगाए हैं, वो उसका जीवन सोना हो गया है। तो ये हमारा श्रद्धा होना चाहिए। आज एक जन आए थे हमसे मिलने के लिए, तो हम बोल रहे थे कि वो को कुछ तो गलत कर लिए और बोल रहे थे कि मेरा गलती हो गया, कैसे होगा, क्या होगा। मैं बोल रहा था कि देखिए, आपको अपना गलती दिख रहा है पर भगवान आपका गलती नहीं देखते हैं। भगवान के आँख में ना गलती दिखाई नहीं दे रहा है, देता है। भगवान, भगवान पूतना में गलती नहीं देखा। भगवान ने पूतना में क्या देखा?
माता।
माता देखा। भगवान ने पूतना में माता देखा। तो भगवान की ये दृष्टि है, इसलिए वो भगवान है। हमको लगता है हम सब में दोष देख पाते हैं तो भगवान भी ऐसे ही होंगे। समझ में आ रहा ना? हमको क्या लगता है, मैं देखता हूँ कि देखो अभिलाषा माता जी तिलक सही से नहीं लगाई, रुचि माता जी तो तिलक ही नहीं लगाए, और ज्योति माता जी ऐसे ही बैठ गई। तो हमको क्या लगता है, मैं जिसको देख रहा हूँ सबका दोष देख रहा हूँ। तो मतलब क्या है, भगवान भी ऐसे देखेंगे तो क्या देखेंगे? दोष ही देखेंगे। क्योंकि हम अपना आप चेतना भगवान में थोप देते हैं कि मेरा चेतना मैं मैं देखता रहता हूँ, दोष देखता हूँ तो भगवान भी ऐसे होंगे, पर भगवान ऐसे नहीं है। इसलिए भगवान का और एक नाम क्या है? अदोषदर्शी। भगवान का और एक नाम क्या है? अदोषदर्शी। भगवान दोष नहीं देखते हैं, और क्योंकि भगवान को दोष दिखाई नहीं देता है, इसीलिए भगवान मैनेजमेंट करते नहीं है इस दुनिया का। अब सोचिए, अगर जज को दोष दिखाई नहीं देगा, वो पनिशमेंट दे पाएगा? इसलिए भगवान जज नहीं बनते हैं, यमराज को जज बना देते हैं, भौतिक दुर्गा देवी को जज बना देती हैं, पर भगवान जज नहीं बनाते हैं। भगवान जज बनेंगे तो पनिशमेंट दे नहीं पाए, किसी को पनिशमेंट नहीं मिलेगा। तो ये हमारा श्रद्धा होना चाहिए कि भगवान बहुत कृपालु हैं, बहुत ज्यादा कृपालु हैं, और उन्हीं के कृपा से ही आ, सब कुछ हो रहा है, और भगवान कोई दोष नहीं देखते हैं। समझ में आ रहा है? यहाँ तो और एक प्रश्न इधर है कि क्या अंग महाराज कर सकते थे जिससे ये जो परिस्थिति वो गुजरे, उसको गुजर गुजरते नहीं? क्या अंग महाराज करते, क्या करते तो ये परिस्थिति उनको आ, आता नहीं उनके जीवन में?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ, यस,
अंग महाराज गुरु या भक्तों से परामर्श ले सकते
हाँ, परामर्श रहना चाहिए। एक्चुअली क्यों परामर्श कोई नहीं लेता है, कौन बता पाएगा?
क्योंकि अपना प्रॉब्लम बताना ही नहीं चाहते
ओके, अपना प्रॉब्लम बताना नहीं चाहता है, और क्या?
और सोचते कि हम खुद ही खुद ही सही
हाँ, ओवर कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस के वजह से कोई परामर्श नहीं ना। मैं जो सोचता हूँ वो सब सही है, मेरे को कौन क्या बताएगा, ये करेगा। तो ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए, नहीं तो भौतिक शक्ति हमको बहुत पिटाई देगा। तो इस तरह ये असाइनमेंट था, आप सबने डिस्कस किया। तो अच्छे से पढ़ने का कोशिश कीजिए और भगवान के ऊपर श्रद्धा रखिए कि भगवान किसी का दोष नहीं देखते हैं, भगवान हमको पनिशमेंट नहीं देते हैं, भगवान केवल प्रेम ही देते हैं, पर हम अपने कर्मों के वजह से इधर हमको कष्ट मिल रहा है, जिस तरह अंग को जो भी मिला। ओके, ये इस असाइनमेंट का थीम था। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। किसी का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद।
हाँ, दंडवत कौन?
प्रभु जी, प्रभु जी, ये इनका जो था ये इन दोनों का तो एक जैसा था, ध्रुव महाराज और अंग महाराज का अलग अलग था, लेकिन ये इसमें सुदामा जी का क्या रोल था?
हाँ
मतलब भगवान सुदामा जी के साथ अलग ऐसा क्या किए?
हाँ सुदामा जी को भगवान ने बहुत धन दिया था, क्योंकि सुदामा जी आ, अपने गरीबी से आ, अपनी वैराग्य से गर्व गर्व हो गया था उनका, अपना वैराग्य के ऊपर गर्व हो गया था। वो गर्व को खंडन करने के लिए सुदामा जी को बहुत धन दिए थे, तो वो भी उनका एक भौतिक वो हो गया था। समझ में आ रहा है? Okay, yes, Dhruv Prabhu has some question.
दंडवत प्रणाम।
हाँ
प्रभु जी, ये मन में एक शंका उठी, अभी हाल फिलहाल में बहुत चर्चित हैं अश्वत्थामा।
हाँ हाँ,
अभी जैसे अपने बात कर रहे थे कि अभी रिसेंट जो फ़िल्म आई है कल्कि की वजह से सबके मुँह पे अश्वत्थामा का नाम है।
कैसे चर्चित हो गए अश्वत्थामा? क्या कल्कि, कल्कि अश्वत्थामा के ऊपर कल्कि कैसे हो गया? कल्कि तो विष्णु के ऊपर होना चाहिए।
हाँ, बट उसमें अश्वत्थामा का रोल है, कमर्शियलाइजेशन है।
ओके ओके, हाँ।
तो अश्वत्थामा के मेरे को मन में शंका हुई कि जैसे अभी अपने चर्चा कर रहे थे कि भगवान सब में किसी में दोष नहीं देखते हैं और भगवान कभी जज नहीं करते हैं, बट शायद अश्वत्थामा को उन्होंने जज किया, उनको पनिशमेंट दिया, या उसका भी कुछ एक दूसरा कोई मतलब है जो हम नहीं समझ पा रहे हैं।
हम्म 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 या तो अश्वत्थामा को भगवान ने पनिशमेंट दिया। अश्वत्थामा का जो पूरा कहानी श्रीमद् भागवतम में आता है, तो एक्चुअली भीम बोल रहे थे अश्वत्थामा को मार दो, युधिष्ठिर और द्रौपदी बोल रहे थे अश्वत्थामा को छोड़ दो, ठीक है। और भगवान ने बोला अर्जुन को, भाई तुम उसको पकड़ के लेके आए, तुम डिसाइड करो क्या करना है। अब भगवान ने छोड़ दिया अर्जुन के ऊपर। अब अर्जुन फंस गए कि ना युधिष्ठिर बोला छोड़ देने के लिए, द्रौपदी बोल रही है ये हमारा गुरु का पुत्र है छोड़ दो, और को द्रोणाचार्य तो गुजर गए, कृपी कृपाचार्य की जो बहन है वो हमारी गुरु माता है, क्या करेगी अकेली कैसे होगी। द्रौपदी बोल रही छोड़ दो, युधिष्ठिर बोल रहे छोड़ दो, और नकुल सहदेव दोनों दोनों ही बोल रहे छोड़ दो, और भीम बोल रहे हैं मारो उसको, काट दो, फिर से गलती करेगा। तो ऐसा होके अर्जुन अभी असमंजस में पड़ गए क्या करना है। और अर्जुन भगवान को देख रहे हैं, भगवान बोले मेरे मत, मेरे को इंटरफेयर मत करो, आपको जो सही लगे करो, ये भगवान बोल दिए।
तो वो तो भगवान करते ही है, वो तो वही हम डिस्कस कर रहे हैं। भगवान का वो भागवत में श्लोक है, भगवान डायरेक्टली बोले हैं अर्जुन को कि you decide as a king what you think it is proper, you have both the things. ये भागवतम का श्लोक है। तो अगर फिल्म में कुछ और दिखा रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं। भागवतम में तो डायरेक्टली श्लोक है, भगवान अर्जुन को फ्रीडम दे रहे हैं क्योंकि अर्जुन राजा है, ही हैज टू डिसाइड। उसका पुत्र मरा है, अश्वत्थामा क्या किए थे, वो पंच पांडव के पांचों पुत्र को मार दिए थे, तो उन्होंने you decide. तो अर्जुन ने क्या किया, अर्जुन युधिष्ठिर का भी बात माने और भीम का भी बात माने। कैसे? दोनों का बात मानने के लिए अर्जुन ने क्या किया, अश्वत्थामा का एक मणि रहता था, वो मणि से उसको शक्ति मिलता था, वो मणि को काट दिया और निकाल दिया ताकि उनका शक्ति डाउन हो जाए, और उनका आधा ऐसे सेव कर दिया, आधा बाल उठा दिया और छोड़ दिया। एक क्षत्रिय को अगर आप इस तरह का निंदा करते हैं, मतलब आधा बाल हटा के ऐसे कर लेते हैं, it is almost like killing him only, it is almost like killing. So Bhim का भी बात मान लिया अर्जुन, कैसे? क्योंकि उसको इतना निंदा किया, उसका मणि निकाल दिया, उसका आधा सेविंग कर दिया, आधा बाल था, आधा आधा बाल नहीं था, मूछ आधा था, मूछ आधा नहीं था, दाढ़ी आधा था, दाढ़ी आधा नहीं था, ऐसे करके छोड़ दिया। तो इट्स ए वेरी डिसग्रेस, तो it is almost like death only. तो भीम का भी बात मान लिए, द्रौपदी और युधिष्ठिर का भी बात मान लिए, उसको जान से नहीं मारे, पर उसको सम्मान से मार दिए, असम्मान से मार दिए, ऐसे अगर सही से बोला जाए तो। ये भागवत में आता है, ये शास्त्र में आता है। अभी फिल्म में क्या हुआ, मैं तो फिल्म नहीं देखा हूं, मैं तो पहली बार पता चल रहा है कि अश्वत्थामा के ऊपर फिल्म हुआ है, तो <laughs> पर ये शास्त्र में आता है, भागवत में ये आता है। फिल्म में क्या है पता नहीं। तो इसमें भगवान का क्या गलती है, भगवान ने अर्जुन को फ्रीडम दे दिया, और अर्जुन, और फिर उसके बाद भगवान बोलते हैं अर्जुन को कि मेरे को खुशी हुआ कि तुमने सही डिसीजन लिया, तुमने दोनों पार्टी को खुश कर दिया, युधिष्ठिर का भी खुश कर दिया, द्रौपदी को भी खुश कर दिया, क्योंकि उसको जान से मारा नहीं, और ये कर दिया। पर मेरे को डाउट है कि फिर से भी कर सकता है। तो भगवान इस दुनिया में को, कोई भी पनिशमेंट देते हैं तो भगवान खुद नहीं देते हैं, भगवान बोलते हैं कि आप डिसाइड करो कैसे करना है उसको। जैसे यमराज, भगवान खुद पनिशमेंट नहीं देते हैं, यमराज को बोलते हैं ओके ठीक है आप कर्म देखो, दुर्गा देवी को बोलते हैं आप हैंडल करो। जैसे ही जीवात्मा भगवान के साथ नहीं रहना चाहता है, भगवान इस दुनिया में भेज देते हैं और उसकी पनिशमेंट और उसकी रिवार्ड सिस्टम के ऊपर हाथ हस्तक्षेप नहीं करते हैं। ये भगवत गीता का श्लोक है, नवम अध्याय का शायद आठ नौ या दस नंबर कोई श्लोक में आता है, उदासीनवत। भगवान खुद बोलते हैं अर्जुन को, मैं इस दुनिया से पूरा उदासीन होकर रहता हूं, मैं इस दुनिया में इंटरफियर नहीं करता। तो शास्त्र बोलता है कि भगवान इंटरफियर नहीं करते हैं और भगवान इंटरफियर करते नहीं है। भगवान राजा को बोल देते हैं, राजा के थ्रू आप देखो क्या ठीक रहे करो, राइट। तो ये शास्त्र है, पर मूवी में क्या दिखाया है मेरे को पता नहीं।
और मूवी में थोड़ा मिर्च मसाला डालते हाँ हाँ माता जी ने मूवी देखा है।
प्रभु जी मूवी में दिखाया है कि नहीं, उसमें मूवी में ये दिखाया है कि अश्वत्थामा को भगवान मतलब लड़ाई के समय उस युद्ध में श्राप देते कि मैं जब कल्कि का अवतार लेके आऊँगा तो तुम मेरी हेल्प करोगे।
हे भगवान <laughs> मतलब this is too much of सोचो भगवान कल्कि का अश्वत्थामा के क्या क्या रोल है? वही मैं पूछा कि मूवी का नाम अगर कल्कि है तो अश्वत्थामा कहाँ से आ गया? हाँ?
उसमें यही दिखा रहा है कि कल्कि का अवतार होगा तो कैसा युग रहेगा, बहुत आगे का दिखा रहा है उसमें। तो उसमें ये है कि महाभारत में कृष्ण ने उनको बोला है कि जब जरूरत होगा कल्कि के अवतार में तो अश्वत्थामा आके उनकी हेल्प करेंगे।
हाँ।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
ओके ओके हाँ यस
प्रभु जी मूवी की बात नहीं है एक्चुअली पहले भी हमने सुना है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि मैंने शास्त्र पढ़े हैं, बट मैंने सुना है कि कृष्ण जी ने अश्वत्थामा को श्राप दिया था कि कालांतर तक तुम जो है इसी धरती पर रहोगे और तुम्हारे शरीर पे जो है घाव रहेंगे और ऐसा कुछ।
हम्म। हम्म। नहीं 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 कृष्ण ने श्राप नहीं दिया था। Ashwatthama was very repentant that वो गलती किया, दो बार गलती किया। When Ashwatthama became very repentant, Ashwatthama was given a uh, uh, transformation plan, reformation plan, sorry, transformation plan नहीं, रिफॉर्मेशन प्लान कि तुम सुधरो और तुम सुधर के तपस्या करो, सुधरो, तुम अगले जीवन में व्यास देव बनेगा। कहीं नहीं आता है कि कल्कि को हेल्प करेगा, अश्वत्थामा नेक्स्ट व्यासदेव बनेंगे। जब भी नेक्स्ट व्यासदेव आएगा ना, नेक्स्ट कल, नेक्स्ट युगांतर के बाद, चार युग के बाद फिर कल, कलयुग आएगा, नेक्स्ट कलयुग, नेक्स्ट कलयुग में व्यासदेव अश्वत्थामा होगा। ये लिखा हुआ है शास्त्र में, कहीं लिखा नहीं है कल्कि को हेल्प करेगा। बाप रे, तो खतरनाक। <laughs> So Ashwatthama is going to become the next Kalyug में व्यासदेव। इस कली नहीं, इस कली तो व्यासदेव गए, इस कली के व्यासदेव तो खुद कृष्ण ही थे, कृष्ण के अवतार थे। नेक्स्ट कलयुग जो आएगा, ट्वेंटी नाइन्थ कलयुग जो आएगा इस मनवंतर में, ट्वेंटी नाइन्थ कलयुग में Ashwatthama, if he follows the reformation plan जो भगवान ने दिया है, he will become the Vyasdev. वो सारे शास्त्र वो लिखेंगे, उनको ये बताया गया। जिस तरह बलि महाराज और इंद्र में वो हो रहा था, बलि महाराज को इंद्र बनना था, तो भगवान ने क्या किया, बलि महाराज को नीचे भेज दिया, नहीं इंद्र ये रहेगा, और बलि महाराज को आशीर्वाद भी दिया, ठीक है तुमको बहुत इंद्र बनना है, इस बार वो इंद्र बने, नेक्स्ट मनवंतर में तुम इंद्र बनेगा। तो नेक्स्ट मनवंतर में बलि महाराज इंद्र बनेंगे। तो उसी तरह Ashwatthama, if he follows the reformation plan, he is going to become Vyasdev in next Kaliyuga. This is mention in shastras.
But this is what is you are telling और जो भी मूवी में आता है, ये कल, कल्कि को ज़रूरत नहीं एक्चुअली कल्कि अवतार के बारे में आता है कि कल्कि अवतार को कोई देख भी नहीं पाएगा। वो आ, वो हवा के धूमकेतु धूमकेतु जो होता है ना धूमकेतु जानते हैं ना उस तरह वो दिखाई देंगे और उनका जो सोड है वो मन के गति से चलेगा। उनको कोई देख वो देखने के लिए दर्शन देने के लिए कल कल्कि अवतार आएँगे नहीं। और मूवी करेंगे फ़ोटो खींचेंगे उसके लिए कल्कि अवतार आएँगे नहीं उनको कोई फ़ोटो खींच भी नहीं पाएगा उस तरह का कैमरा ही नहीं है। मन के गति से वो सबको खाली he will just come and kill जो भी आएगा वो उनका जो सोर्ड है वो मन के गति से चलेगा। धूमकेतु किमपि करालम ये से वो रहेगा। So we can not you some people will just be able to see the glimpse of his horse because it was white it is it will be white in colour that's it that is being mentioned कोई कल कल्कि अवतार को देख नहीं पाएगा। ऐसे नहीं कि कल्कि अवतार फ़ोटो खींचेंगे, ठीक है, दर्शन देंगे, मैं कल्कि आ गया, <laughs> वैसे नहीं होगा। That is it's not going to happen और आप सभी प्रार्थना कीजिए कि कल्कि को मूवी तो देख लिया बट कल्कि को नहीं देखिए, ठीक है? क्योंकि आप देख नहीं पाएँगे, देखने से पहले ही आपका सर कट जाएगा। आप देखने से पहले ही आपका सर कट जाएगा, वो भागवत में आता है। सो मूवी थोड़ा बन गया है मिर्च मसाला के साथ। देख के कुछ फ़ायदा भी नहीं होगा। यस बहुत सारे कृष्ण हैं, बाप रे। पहली बार मेरे को पता चला कि नया मूवी आया है। ठीक है, रीमा माता जी बोली है कुछ।
हरे कृष्णा प्रभु शरण प्रणाम।
हाँ।
उस मूवी में प्रभु जी नेक्स्ट में ये होगा कि अभी कर्ण कर्ण भी आएँगे।
कर्ण भी आएँगे। ओके ओके।
हाँ नेक्स्ट जब सेकंड पार्ट भी बनेगा तो कर्ण भी आएँगे।
ठीक है, आप भागवत पढ़िए, सही मूवी भागवत में ही लिखाया गया है, सही स्क्रिप्ट।
लेकिन अब यस यस प्रभु। आ, मेरा क्वेश्चन था प्रभु जी अभी आपने बोला भौतिक परिस्थिति भक्ति जागृत नहीं करता इसमें भौतिक परिस्थिति का मीनिंग क्या हुआ प्रभु?
भौतिक परिस्थिति मतलब आ, हमारे जीवन में कुछ बीमारी हो गया, हमारा कुछ फाइनेंशियल लॉस हो गया, हमारा कुछ एग्ज़ाम में फेलियर हो गया, हमारा कोई गुजर गया, इससे भक्ति जागृत नहीं होगा, क्योंकि ये तो नॉर्मल होता ही रहता है, तो तो सब भक्त बन जाते हैं। ये भौतिक परिस्थिति, भौतिक परिस्थिति मतलब भौतिक दुख, this may not give us give rise to bhakti.
बट अगर उस भौतिक दुख के समय कोई अगर भक्त का शरणागति आ जाता है किसी का, तो वो भक्ति बन, भक्त भक्त बन जाता है। ऐसा होता है। कभी कभी होता है ना कि when you are, जैसे फॉर एग्जांपल मैं डिप्रेशन से गुजर रहा हूँ, तो मैं अगर मेरा अगर डिप्रेशन है, मेरे पास काउंसलर है ऑप्शन, मेरे पास डिवोटी है, मैं काउंसलर के पास नहीं जाके डिवोटी के पास जाया, तो मैं डिवोटी बनने का मेरा प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है। काउंसलर के पास जाऊँगा तो कुछ भक्त नहीं बनूँगा। तो ऐसा है, मैं ये बता, समझ में आ रहा है? यस, जय निताई।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम।
यस, दंडवत।
प्रभु जी आप एक्सप्लेन करते वक्त बताएँ कि हम लोग को फ्री विल मिला है, तो फ्री विल से जो हम लोग जैसा इच्छा करते हैं उसी के अनुसार भगवान हम लोग को रेसिप्रोकेट करते हैं।
हम्म।
तो फ्री में एक हमारे पास चॉइस है कि हम भक्तों के कंसर्न में जाके डिसीजन लें और दूसरा कर्मों के अनुसार हम सेलेक्ट करते हैं। तो ये कर्म के अनुसार चूज करना क्या होता है मतलब?
कर्म के अनुसार चूज करना मतलब हमारे कर्म और अप्रारब्ध जो है हमारे मन को प्रभावित करते हैं। जैसे किसी का कर्म अप्रारब्ध, कर्म दो प्रकार के होते हैं, प्रारब्ध और अप्रारब्ध। प्रारब्ध हम भुगतते हैं, अप्रारब्ध से हमारा मन और बुद्धि हमको डिसीजन लेने में ललकारता है। जो अप्रारब्ध है, अगर किसी का अप्रारब्ध बहुत खराब है तो उस, मान लीजिए प्रारब्ध अच्छा है, ये हमने भगवत गीता में किया था। भगवत गीता का बेसिक्स में आप अगर कर्म के ऊपर सेशन है उसको थोड़ा फिर से सुन लेंगे तो आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। There is प्रारब्ध, there is अप्रारब्ध। अप्रारब्ध मतलब हमको जो मिलने वाला है मिला नहीं है, प्रारब्ध मतलब जो मिल रहा है। किसी का अगर अच्छा प्रारब्ध है, उसके पास ज्यादा पैसा है, धन है, प्रारब्ध की वजह से अच्छा प्रारब्ध, पुण्य कमाया है, पर उसका अगर अप्रारब्ध खराब है तो वो पैसा को दारू में उड़ाएगा। तो ये भगवत गीता बेसिक्स का ये सेशन है, आप इसको अच्छे से सुन लीजिए। और बाकी जो भी जिनका इस ऊपर डाउट है, प्रारब्ध अप्रारब्ध, I recommend आप सब सुनिए। इसमें मैं पूरा कैलकुलेशन करके बताया हूँ प्रारब्ध अप्रारब्ध क्या होता है, कैसे होता है, तो आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, भगवत गीता बेसिक्स में थ्योरी ऑफ कर्मा के ऊपर सेशन है, वो अच्छा सेशन है। इस बार जो भगवत गीता बेसिक्स में दिया था उसको सुन लीजिए। ठीक है, हरि बोल।
ओके।
यस सपना माता जी लास्ट।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हम्म,
प्रभु जी, आपकी डेस्टिनी फिक्स्ड होती है क्या, या it can be changed through your efforts या प्रयास?
yes, so वो असाइनमेंट, वो असाइनमेंट नंबर टू है। ठीक है, उसके डेस्टिनी के बारे में, डेस्टिनी क्या होता है वो असाइनमेंट नंबर टू है, वो हम नेक्स्ट क्लास देखेंगे। ठीक है,
ठीक है प्रभु जी, हरे कृष्ण।
भाग्य क्या होता है, भाग्य वैराग्य सब सब कैसे काम करता है हमारे जीवन में, वो नेक्स्ट क्लास देखेंगे, ठीक है। जय श्रील प्रभुपाद की जय। वांछा कल्पतरु वैष्णव कृपा सिंधु एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। वैष्णव ठाकुर की जय।
दंडवत प्रणाम प्रभु।
दंडवत। हरे कृष्णा। आप सब अच्छे से रहिए, ध्यान पूर्वक रहिए, भक्ति कीजिए। हरे कृष्णा।